तो दोस्तों आज 16 नवंबर 2022 बात करेंगे इस वीडियो पे आप लोगों के रिकमेंडेड कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज के शेयर के ऊपर, जो कि आगे वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए एक एक करके कवर करते हैं। सबसे पहला शेयर है हमारे लिस्ट में BAJAJ FINANCE लिमिटेड, जहां पे आज शेयर क्लोजिंग दिया 2.15% गिरावट के साथ। स्पेशली अगर हम बात करें कंपनी का जब क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ उसके बाद से ही हमने देखा शेयर के अंदर लगातार गिरावट देखने को मिला। और मज़े की बात यह है कि कंपनी का इस बार रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया था। मतलब चाहे हम मार्जिन की बात करें, चाहे हम रेवेन्यू की बात करें या नेट प्रॉफिट से लेके अर्निंग पर शेयर की बात करें, हर एक सेगमेंट पे कंपनी अच्छा परफॉर्म किया था। उसके बाद भी शेयर एकदम से पिट गया। तो इसके ऊपर तो दोस्तों हम कुछ देर बाद जो कि चार्ट पैटर्न के ऊपर बात करेंगे। तो इसका जो पेरेंट कंपनी है यानी BAJAJ FINSERV लिमिटेड, मज़े की बात यह है कि इसका भी देखिए क्वार्टर टू का रिजल्ट बहुत ही शानदार आया था। BAJAJ FINANCE की तरह यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा मार्जिन के अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिला। साथ ही साथ जो रेवेन्यू है, नेट प्रॉफिट है, उसके साथ साथ अर्निंग पर शेयर है, हर एक सेगमेंट पे कंपनी अच्छा परफॉर्म किया। उसके बाद भी देखिए BAJAJ FINSERV के अंदर लगातार गिरावट जारी है। साथ साथ आज भी एक इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक किया जो कि हो गया आपका सत्रह सौ रुपये का लेवल। लास्ट कुछ टाइम से सत्रह सौ के ऊपर काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिला था, आज के रेट पे फाइनली उसके नीचे जाके क्लोजिंग दिया सोलह सौ चौरासी पे। साथ ही साथ अगर हम बात करें दोस्तों Astral लिमिटेड, तो यहाँ पे दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपको बोल देता हूँ कि कल अगर आपने बाई कर लिया Astral लिमिटेड की शेयर के अंदर तो फिलहाल यहाँ पे भी गिरावट देखने को मिला, नो डाउट ये चीज़ भी है, बट यहाँ पे आपको डिविडेंड मिलेगा। कितना रुपए का डिविडेंड, कोई खास बहुत बड़ा नहीं, बट फिर भी एक रुपये पच्चीस पैसे का आपको डिविडेंड मिलेगा, क्योंकि उसका जो एक्स डेट कंपनी यहाँ पे फिक्स्ड किया था वो था एटीन नवंबर, मतलब कल आपके लिए लास्ट चांस है ये डिविडेंड पाने के लिए। बाकी दोस्तों आपके पास अगर शेयर है Astral का तो डेफिनेटली आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे ये डिविडेंड पाने के लिए। तो Astral के अंदर भी हमने देखा लगातार गिरावट देखने को मिला, तो उसके पीछे जो मेन रीज़न दोस्तों कुछ टाइम पहले भी हम चर्चा किया था कि कंपनी का देखिए एक तो कंपनी का इस बार क्वार्टर टू का रिजल्ट खराब आया था। खराब मतलब बेसिकली उसके पीछे रीज़न भी है, क्योंकि आज की डेट पे कंपनी का जो मेन प्रोडक्ट है वो है पीवीसी प्रोडक्ट। तो पीवीसी प्रोडक्ट का प्राइस दोस्तों जो कि काफ़ी हद तक यहाँ पे प्राइसिंग कंपनी को कम करना पड़ा क्योंकि उसका जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा घट चुका है। तो इसके ऊपर भी दोस्तों हम बातचीत करेंगे चार्ट पैटर्न के ऊपर। और साथ ही साथ यहाँ पे देख लीजिए IEX जो कि एक टाइम पे मोनोपोली कंपनी था, आज की डेट पे मोनोपोली नहीं है क्योंकि कंपनी का स्ट्रॉन्ग कंपेटिटर आने के बाद, जैसे कि आपको मैं लास्ट कुछ महीनों से लगातार अलर्ट भी किया था कि शेयर भले ही एक दो परसेंट या पाँच दस परसेंट ऊपर की तरफ मूव जरूर कर गया, पर इसके ऊपर दोस्तों अभी इन्वेस्ट करना बिल्कुल ही बेवकूफ़ होगा, क्योंकि सिंपल सी बात है कि कंपनी का मार्केट शेयर वो लगातार गिर रहा है। तो जिस वजह से देखिए बीच बीच में जैसे ही शेयर के अंदर तेज़ी हो रहा है लोग यहाँ पे फंस रहा है, क्योंकि लोग को लग रहा है कि ये चलो बाउंस बैक करेगा, हम थोड़ा बहुत एवरेज कर लेते हैं, और उसके बाद देखिए शेयर के अंदर फिर से गिरावट शुरू हो रहा है और हर एक दिन दोस्तों ये शेयर अपना जो फिफ्टी टू वीक्स लो है वो टच कर रहा है। अब चलिए मैं आपको सीधा चार्ट पैटर्न के ऊपर लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे ये सारे शेयर में आपका आगे का रणनीति। दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये IEX का लास्ट तीन चार महीने का जो कि कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न है, थोड़ा ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए इस चार्ट पैटर्न को। देखिए एकदम से शेयर जब गिरा था यहाँ पे कौन सा लेवल पे पहुंचा था, सबसे पहले देखिए यहाँ पे डेढ़ सौ से लेके एक सौ पचपन रुपए की लेवल पे शेयर पहुंचा था। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये नहीं कि एकदम से ये आप इसके नीचे पहुंच गया, यहाँ पे देखिए धीरे धीरे उसके अंदर बाउंस बैक भी देखने को मिला था। तो ये सारे लेवल्स पे लोग बहुत फंस चुका है, बुरी तरह फंस चुका है। मतलब लोगों को लगा था कि हम एवरेज कर लेंगे, जिनके पास हाई रेंज पे प्राइस है, तो यहाँ पे हम जब शेयर के अंदर बाउंस बैक करेगा, शेयर फिर से पुराना लेवल पे आएगा, तो ऑब्वियसली हम प्रॉफिट में आ जाएंगे अच्छा खासा। बट ऐसा हुआ नहीं। क्या हुआ तो देखिए शेयर के अंदर एकदम से गिरावट हुआ, फिर से देखिए शेयर यहाँ पे पहुंच गया था 140, फिर देखिए थोड़ा बहुत यहाँ पे बाउंस बैक करने के बाद शेयर फिर से पहुंच गया था कौन सा लेवल पे, 130। आज की डेट पे देखिए लास्ट एक महीने के आसपास शेयर के अंदर थोड़ा बहुत तेज़ी देखने को मिला। फिर से देखिए आज की डेट पे ये जो लंबा सा कैंडल मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, आपको सुविधा होगा। तो देखिए ये जो रेड कलर का कैंडल आप देख सकते हो, ये आज ही के डेट पे बिल्ड किया और कहीं ना कहीं दोस्तों अपना पुराना सपोर्ट लेवल यानी 140 के ऊपर पहुंचता हुआ नजर आया। अगर फिर से ये 140 का लेवल ब्रेक किया तो शेयर दोस्तों डेफिनेटली उसका जो नेक्स्ट लेवल 135-30 तक पहुंच सकता है। अब इसके पीछे गिरावट की देखिए प्रॉपर रीजन भी है क्योंकि कंपनी का जो स्ट्रॉन्ग कंपेटिटर HPX नाम करके मार्केट के ऊपर आ चुका है, जिस वजह से हर एक दिन दोस्तों कंपनी का जो मार्केट शेयर है, पहले मार्केट शेयर कंपनी के पास ऑलमोस्ट 96-97% के आसपास था, जिस वजह से IEX को एक मोनोपोली कंपनी कहा जाता था। बट आज की डेट पे जैसे ही मार्केट शेयर गिर रहा है तो हर एक जो कि क्वार्टरली रिजल्ट के साथ साथ हमने देखा IEX का जो परफॉर्मेंस है उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। ना केवल वॉल्यूम के अंदर गिरावट बल्कि उसके साथ साथ टोटल इनकम, और ऑब्वियसली टोटल इनकम अगर गिरा तो ऑब्वियसली कंपनी का नेट प्रॉफिट वहाँ पे भी गिरावट देखने को मिला। तो सिंपल भाषा में देखिए IEX के अंदर अभी मैं आपको बिल्कुल ही अवॉइड करने का रिकमेंड दूंगा, मतलब कंप्लीटली इग्नोर कीजिए, इन्वेस्ट मत करना। बाकी आपके पास अगर शेयर है थोड़ा पेशेंस रखिए, कंपनी को थोड़ा टाइम दीजिए फिर से कम बैक करने के लिए, तब तक थोड़ा पेशेंस के साथ होल्ड करें। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर दोस्तों IEX के बाद Astral लिमिटेड। तो Astral का शेयर हमने देखा था कुछ टाइम पहले मई जून पे तो बहुत नीचे यहाँ पे धंस गया था। उसके बाद देखिए शेयर फिर से अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया था 2600 के ऊपर जाके, जो कि सितंबर की सेकंड वीक पे। फिर देखिए शेयर के अंदर जब जैसे जैसे गिरावट हो रहा है अभी कहीं ना कहीं दोस्तों शेयर फिर से अपना पुराना जो लेवल था 1900 लेवल, मतलब हर एक लेवल को ब्रेक करते करते 1900 लेवल तक पहुंच चुका है। बट Astral के अंदर दोस्तों ये बढ़िया मौका है शेयर के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए, जिसके ऊपर लास्ट डे भी मैं बार बार रिकमेंड किया था, क्योंकि Astral का शेयर देखिए आज की डेट पे गिरते गिरते कहीं ना कहीं इसका R S I index wise base करे तो देखिए शेयर जो कि ओवरसोल्ड जोन के एकदम बॉर्डर लाइन पे खड़ा है, मतलब इसके अंदर अगर और 2-3 दिन गिरावट हुआ ये कंफर्म दोस्तों ओवरसोल्ड जोन पे पहुंच जाएगा। तो जिस वजह से दोस्तों ना कोई इतना अच्छा कंपनी मतलब Astral जैसे कंपनी हमेशा के लिए ओवरसोल्ड या ओवरबॉट जोन पे नहीं रह सकता, सिंपल बात है। तो जिस वजह से यहाँ पे मैं आपको BOD स्ट्रेटजी मतलब बाई ऑन डिप स्ट्रेटजी से इन्वेस्ट करने का रिकमेंड दूंगा। कैसा स्ट्रेटजी होगा आपका BOD, मतलब हर 100 पॉइंट की गैप में, मतलब शेयर आज की डेट पे चल रहा है आपको 1900, हो सकता है कि कल और गिरावट हो और शेयर पहुंच गया 1800 रुपये के लेवल पे, तो इस लेवल पे आप थोड़ा थोड़ा करके और इन्वेस्ट कर लेना, इसे बोलते हैं बाई ऑन डिप्स। अगर फिर और 100 पॉइंट गिर गया तो उस केस में और कुछ क्वांटिटी उठा लेना। तो इस स्ट्रेटेजी से दोस्तों आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। जैसे कि लास्ट टाइम भी हमने देखा था शेयर देखिए जब गिरावट शुरू हुआ था एकदम से गिरते गिरते लगभग सोलह सौ, सोलह सौ पचास तक पहुँच गया था। तो उस टाइम पर तो मैं लगातार सबको बार बार यहाँ पे अलर्ट किया था कि शेयर के अंदर माल उठाइए, क्योंकि ये सारी अच्छी कंपनी इतना डिस्काउंटेड प्राइस में मिल रहा है, फ़ायदा यहाँ पे यही है कि धीरे धीरे बाई ऑन डिप्स में उठाइए। तो जो लोग यहाँ पे देखिए इस लेवल के आसपास जब डेढ़ दो महीने यहाँ पे ट्रेड किया था उठाया था। देखिए बस कुछ महीनों के भीतर भीतर शेयर जब बाउंस बैक किया सीधा छब्बीस तक पहुंच गया था, मतलब मोर देन सिक्सटी परसेंट का रिटर्न बस दो तीन महीने के अंदर उनको मिल गया था। आज की डेट पे देखिए फिर से मार्केट आपको मौका दे रहा है, तो इस मौके का फायदा आप जरूर उठाना कोशिश करें। बाकी दोस्तों आपके ऊपर है खुद प्रॉपर स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। अब चलेंगे दोस्तों हमारे इस पर नेक्स्ट शेयर, वो है BAJAJ FINANCE लिमिटेड। बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस टाइप के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ शेयर करने में। BAJAJ FINANCE की केस कुछ अलग है, मतलब यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा ताज्जुब है क्योंकि कंपनी अच्छा रिजल्ट किया, अच्छा परफॉर्म दिया, उसके बाद भी शेयर अचानक से कैसे पिट सकता है। तो देखिए उसके पीछे कोई खास रीज़न नहीं है। मार्केट भी अगर आप देखोगे निफ्टी फिफ्टी अपने ऑल टाइम आस पास चल रहा है, बट एक चीज़ आप ध्यान से देखोगे आज की डेट में मार्केट जो इतना तेज़ी देखने को मिला उसके पीछे मेन रीज़न है basically bank Nifty. Bank Nifty दोस्तों हर एक दिन अपना हाई बना रहा है, उसके बाद नेक्स्ट डे फिर से वो हाई को ब्रेक करके फिर से एक नया हाई सेट कर रहा है। बट बैंक निफ्टी जिस दिन धंस जाएगा मार्केट के अंदर दोस्तों एक बहुत बड़ा गिरावट या बहुत बड़ा करेक्शन होने का भी चांस है। अगर आप दूसरे सेक्टर को भी देखोगे, मतलब एनबीएफसी सेक्टर हो गया, एफएमसीजी सेक्टर, इसमें कोई खास हमें मतलब यहाँ पे तेज़ी देखने को नहीं मिला लास्ट कुछ टाइम से। स्पेशली अगर हम बात करें BAJAJ FINANCE हो गया, BAJAJ FINSERV हो गया, इस टाइप की बड़े कंपनी के अंदर तो लास्ट कुछ टाइम से बिल्कुल ही तेज़ी नहीं था, बल्कि गिरावट ही देखने को मिला। तो BAJAJ FINANCE के लिए अगर हम बात करें लोअर साइड में जो अभी लेवल, क्योंकि आज की डेट पे एक इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक किया जो है सात हज़ार का लेवल, तो ये सात हज़ार के लेवल के नीचे तो आ चुका है। अगर फर्दर गिरावट हुआ तो डेफिनेटली साढ़े छः हज़ार तक आने का चांस है। इनकेस अगर कल ही हमें बाउंस बैक देखने को मिला तो उस केस में तो ऑब्वियसली सात हज़ार के ऊपर मैं हमेशा आपको बाइंग का रिकमेंड दिया। इनकेस अगर फिर से नीचे पहुंच गया तो, तो उस केस में आपका बाइंग लेवल रहेगा साढ़े छः हज़ार के आसपास। BAJAJ FINSERV की केस में भी सेम टू सेम हमने देखा, चार्ट पैटर्न ऑलमोस्ट सिमिलर है, ये दोनों ही कंपनी का एक दूसरे के पेरेंट एंड सब्सिडरी कंपनी है। तो BAJAJ FINSERV के अंदर अगर हम बात करें तो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल रहेगा सोलह सौ पचास, ये लेवल से आप बाई करना शुरू करना और फिर से जब शेयर सत्रह सौ के ऊपर पहुंच जाएगा फिर आपका इन्वेस्ट करना शुरू हो जाएगा। बाकी ये दोनों ही कंपनी अच्छी कंपनी, इवन ये जो सारी कंपनीज मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ सारे अच्छी कंपनी है। आपके पास अगर शेयर है पहले से आपने बाई करके रखा तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दीजिए, देखना अच्छा खासा आपको मुनाफा मिल जाएगा। But short term purpose buy मत करना, हमेशा लॉन्ग टर्म की आ, सोच रख के इसमें इन्वेस्ट करना। बाकी दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।